नमस्कार, मैं advocate naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, मानहानि यानी Defamation के बारे में आपने सुना होगा और उम्मीद है बेसिकली जानते भी होंगे कि अगर कोई व्यक्ति किसी की मानहानि करता है तो उसके खिलाफ सिविल और फौजदारी दोनों टाइप के केसेस फाइल किए जा सकते हैं। आज के वीडियो में हम मानहानि और उसके लिए अवेलेबल रेमेडीज़ की ही बात करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने के पहले बता दूं कि हमारे चैनल पर काफ़ी सारे टॉपिक्स पर लीगल वीडियोज अपलोड किए हुए हैं और रेगुलर अपलोड किए जाते हैं जो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल हो सकते हैं। इसलिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि नए आने वाले वीडियोज की जानकारी आपको मिलती रहे। सबसे पहले मानहानि के बैकग्राउंड और उसके अर्थ को समझने की कोशिश करें तो ये इंटरेस्टिंग है कि मानहानि यानी Defamation से रिलेटेड कानून करीब 2000 साल से भी ज़्यादा पुराना है। अगर आपने रोमन साम्राज्य के बारे में सुना हो तो रोमन साम्राज्य के टाइम एक लॉ बनाया गया था जिसके अनुसार अगर कोई किसी व्यक्ति पर बिना सबूत या ठोस कारण के कोई आरोप या लांछन लगाएगा तो उसे सजा मिलेगी। और तब से लेकर आज तक मानहानि के कानून में समय के साथ-साथ बदलाव जरूर हुए हैं, लेकिन यह कानून किसी न किसी रूप में मौजूद रहा है। Defamation से संबंधित लॉ इस कॉन्सेप्ट पर आधारित है कि किसी व्यक्ति की इज्जत या प्रतिष्ठा भी उसकी संपत्ति से कम नहीं होती और उसे नुकसान पहुंचाने पर भी सजा और क्षतिपूर्ति का प्रावधान सभ्य समाज में होना चाहिए। हमारे देश में मौजूदा कानून के अनुसार मानहानि की डेफिनेशन इंडियन पेनल कोड की section 499 में दी गई है, जिसके अनुसार जो कोई बोले गए या पढ़े जाने के लिए आशयित शब्दों द्वारा या संकेतों द्वारा या दृश्य रूपणों द्वारा किसी व्यक्ति के बारे में कोई लांछन इस आशय से लगाता है या प्रकाशित करता है कि ऐसे लांछन से उस व्यक्ति की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाया जाए, या ये जानते हुए लांछन लगाता है या प्रकाशित करता है कि ऐसे लांछन से उस व्यक्ति की प्रतिष्ठा को नुकसान होगा, तो उसे मानहानि करना कहा जाएगा। हालांकि इसी सेक्शन में Defamation को बहुत डिटेल में बताया हुआ है, लेकिन मोटे तौर पर मानहानि के लिए जो चीज़ें ज़रूरी हैं उनमें पहली तो ये है कि मानहानि करने वाले व्यक्ति का या तो इंटेंशन ही किसी अन्य व्यक्ति या संस्था की ख्याति को नुकसान पहुंचाना है, या फिर उस व्यक्ति को पता है कि उसके ऐसे स्टेटमेंट या पब्लिकेशन से किसी व्यक्ति या संस्था की प्रतिष्ठा को नुकसान हो सकता है। कहने का मतलब ये है कि मानहानि के लिए इंटेंशन होना जरूरी नहीं, बल्कि केवल नॉलेज होना भी पर्याप्त है। दूसरी बात जो डेफिनेशन से निकल कर आती है वो ये कि मानहानि बोले गए शब्दों से भी की जा सकती है, पब्लिश किए हुए लेख से भी की जा सकती है, इशारों से भी की जा सकती है और किसी व्यक्ति से संबंधित कोई चित्र, कार्टून वगैरह बनाकर भी की जा सकती है।
और तीसरी ज़रूरी चीज़ ये है कि ऐसा करने से किसी व्यक्ति की ख्याति यानी प्रतिष्ठा को ठेस पहुंची हो। अगर किसी व्यक्ति के बारे में कुछ कहने से या पब्लिश करने से सामने वाले की प्रतिष्ठा पर कोई फर्क नहीं पड़ा तो इसे मानहानि नहीं माना जा सकता। ये भी इंटरेस्टिंग है कि मानहानि किसी व्यक्ति की ही नहीं बल्कि किसी संस्था, फर्म, कंपनी वगैरह की भी हो सकती है। यहाँ तक कि मरे हुए व्यक्ति की भी मानहानि हो सकती है और इसके लिए मरे हुए व्यक्ति के उत्तराधिकारी केस फाइल भी कर सकते हैं। अब बात करें कि मानहानि के लिए कानून में रेमेडी क्या-क्या है, तो इंडियन पेनल कोड की सेक्शन 500 के अनुसार मानहानि करने वाले व्यक्ति को दो साल तक के कारावास और फाइन से दंडित किया जा सकता है। दूसरी तरफ जिस व्यक्ति की मानहानि हुई है वो सिविल केस फाइल करके अपनी मानहानि के लिए कंपनसेशन की मांग भी कर सकता है। अगर किसी व्यक्ति को लगता है कि उसकी किसी ने मानहानि की है और वो चाहता है कि मानहानि करने वाले व्यक्ति को सजा दिलवाए, तो ध्यान रहे कि भले ही ये फौजदारी प्रोविजन है, लेकिन इसके लिए पुलिस को सीधे एफआईआर दर्ज करने का अधिकार नहीं होता। ऐसे में जिसकी मानहानि हुई है उसको सेशन कोर्ट में कंप्लेंट फाइल करनी पड़ती है और ये प्रूव करना पड़ता है कि जिसके खिलाफ कंप्लेंट पेश की गई है उस व्यक्ति ने शिकायतकर्ता की मानहानि की है। दूसरी रेमेडी लेने के लिए आपको सिविल कोर्ट में सिविल दावा पेश करना पड़ता है, जिसमें आपको हुई मानहानि का आप रुपयों में आकलन करके कोर्ट से कंपनसेशन दिलवाने की मांग कर सकते हैं। अब कंपनसेशन के रूप में कितने रुपयों की मांग की जा सकेगी, ये डिपेंड करेगा कि जिस व्यक्ति या संस्था की मानहानि हुई है उसकी समाज में कितनी प्रतिष्ठा है और जिस व्यक्ति के खिलाफ दावा पेश किया गया है उसके कारण प्रतिष्ठा को कितना नुकसान पहुंचा है। हालांकि सब जानते हैं कि प्रतिष्ठा का मौद्रिक मूल्यांकन करने के लिए कोई निश्चित मापदंड नहीं हो सकता, लेकिन सिविल कोर्ट कुछ फैक्टर्स पर काम करके ये तय करता है कि कितने रुपए की मानहानि हुई है। आप अपनी मानहानि के लिए कितने रुपयों का दावा करें ये केवल प्रतिष्ठा के मूल्यांकन पर ही डिपेंड नहीं करेगा, बल्कि आप जिस भी अमाउंट का क्लेम कंपनसेशन के रूप में करते हैं उस अमाउंट पर आपको कोर्ट फीस का पेमेंट भी सिविल केस फाइल करने के लिए करना पड़ता है। कोर्ट फीस हर स्टेट में अलग-अलग हो सकती है, जो जनरली दो से आठ परसेंट के बीच होती है। जैसे मान लीजिए आपने अपनी मानहानि के लिए एक करोड़ रुपए का कंपनसेशन केस फाइल किया है और आपके स्टेट में कोर्ट फीस पाँच परसेंट है, तो आपको केस फाइल करते टाइम पाँच लाख रुपए की कोर्ट फीस का पेमेंट भी करना होगा। मतलब कि कोर्ट फीस भी एक फैक्टर बन जाता है जिसके अनुसार ही हम मानहानि के कंपनसेशन की कैलकुलेशन करते हैं। आपको याद होगा थोड़े टाइम पहले बाबा रामदेव को इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने एक हजार करोड़ रुपए की मानहानि के लिए नोटिस दिया था।
मतलब मानहानि के लिए कंपनसेशन की कोई सीमा नहीं है। बस दो चीज़ें ज़रूरी है। पहली तो ये आपको साबित करनी पड़ेगी कि आपकी इतने रुपए की मानहानि हुई है, और दूसरा ये कि आप जो भी अमाउंट कंपनसेशन के लिए क्लेम करते हैं उतनी अमाउंट पर आपको कोर्ट फीस का पेमेंट करते हुए ही केस फाइल करना होगा। दोस्तों, हालांकि मानहानि के सब्जेक्ट पर प्रोविजंस काफ़ी टेक्निकल हैं, लेकिन मैंने कोशिश की है कि आपको सरल भाषा में समझा पाऊँ, जो कि हमारे चैनल का उद्देश्य भी है। उम्मीद है आप समझ पाए होंगे। इसके अलावा भी आपके कोई सवाल हैं या आप हमारे लीगल एक्सपर्ट से बात करके राय लेना चाहते हैं तो आप हमारे ऑफिशियल नंबर पर कांटेक्ट करके कॉल बुक भी करवा सकते हैं। रेगुलर लीगल अपडेट्स के लिए आप हमें हमारे Facebook और Instagram पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिए लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। आज के वीडियो में इतना ही। जल्द मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। नमस्कार।